हाय एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ugc net adda247 पर। मेरा नाम है अभिषेक कौशिक और मैं पढ़ाता हूँ आपको पेपर वन। मेरे साथ साथ शिखा मैम जो आपको ज्योग्राफी पढ़ाती है। आज एक बड़े मुद्दे को लेकर हम दोनों एक साथ आए हैं, वो है आप पीछे देख सकते हो री एग्जाम री स्कैम। NTA ने मैम एक कंडक्ट करा जून अटेम्प्ट ऑफलाइन, उसमें चीटिंग हुई मैम। अब ऑनलाइन किया, ऑनलाइन में भी बहुत सारी दिक्कतें आई है ना, री एग्जामिनेशन ऑनलाइन का भी हुआ। अब तीसरा फेज जो आया एज ए कि आंसर की आनी चाहिए, उसमें भी मैम बहुत सारी दिक्कतें बच्चे फेस कर रहे हैं। मतलब मेरे को पर्सनली मेल कर रहे हैं, टेलीग्राम कर रहे हैं कि सर इस पेपर में यहाँ से क्वेश्चन गलत आ रहे हैं, आंसर की गलत आ रही है। इतना सारा काम NTA ने मतलब सक्सेसफुली कंडक्ट ही नहीं करा पाया, आंसर की में भी प्रॉब्लम आई है। आप क्या बोलना चाहते हो मैम?
सर मुझे ये लगता है कि एक तो ये जो ये ब्लंडर्स हो रहे हैं ये रुकने वाले कब हैं, क्योंकि बच्चों के फ्यूचर के साथ बहुत खिलवाड़ हो रहा है और फिर उनका इस प्रोफेशन से मुझे लगता है विश्वास ही उठ जाएगा। ब्लंडर्स पे ब्लंडर्स हो रहे हैं। जैसे मैं ज्योग्राफी पढ़ाती हूँ तो मैं आपको ज्योग्राफी इंडिविजुअल बताती हूँ। एक तो बच्चों को आंसर शीट चेक करने में सर बहुत प्रॉब्लम आई, इतना कियोस था, बच्चे बोल रहे हैं बीस ही सही हो रहे हैं, तीस ही सही हो रहे हैं, मतलब क्वेश्चन नंबर आईडी अलग है और आंसर की में वो आईडी आपको ढूंढनी पड़ेगी, यूज़र फ्रेंडली नहीं है, इतने बच्चे हैंडी नहीं हो रहे उसके साथ में।
मतलब वो यूजर फ्रेंडली भी नहीं है।
प्लस अगर आप देखोगे तो बच्चों के इंडिविजुअल रिस्पॉन्स शीट में भी प्रॉब्लम आ रही है। और आपको भी पता है कि अगर आप हर क्वेश्चन क्लेम करने जाओगे तो you have to pay two hundred rupees, जो कि एक इंडिविजुअल स्टूडेंट्स के लिए फीसेबल नहीं है। तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि रिस्पॉन्स शीट भी इनसे सही नहीं दी गई है, जबकि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट था उसके बेसिस पे भी।
बिल्कुल। अ, पहले तो मैं बात बता दूं, ये सिर्फ आप सोच रहे होंगे कि ऑफलाइन होता तो अच्छा होता। देखो ऑफलाइन में भी यूपीएससी कंडक्ट कर रहा है, इतने टाइम से यूपीएससी कंडक्ट कर रहा है पेपर को, आज तक चीटिंग का मामला नहीं आया, ना आंसर की का आया ना रिजल्ट का आया, कभी नहीं सुना होगा आपने। ऑनलाइन में बात करूँ तो आईबीपीएस कंडक्ट करता है, एसएससी कंडक्ट करता है, बहुत सारे एग्जामिनेशन, इतने सारे एसएससी के एग्जामिनेशन अभी चल भी रहे हैं ऑब्वियसली, और वो ऑनलाइन ही हो रहे हैं, वहाँ पे भी कोई चीटिंग का मामला फेस नहीं हुआ है। इवन आंसर की में भी चीटिंग का मामला नहीं आता कि भाई कुछ गड़बड़ हो गई है, आंसर की गलत अपलोड हो गई है, कुछ हो गया, इतना बड़ा ब्लंडर, मतलब ये जस्टिफाई नहीं है कहीं से कहीं तक भी, और कहीं से कहीं तक भी ये सही नहीं माना जा सकता। मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, एक स्टूडेंट ने मेल किया है मैम, वो पहले इनको बच्चों को दिखा देते हैं वो मेल है क्या। ये यूजीसी को मेल किया गया है, इस, एक स्टूडेंट है हिस्ट्री का, वो है अंजलि, उन्होंने अटेम्प्ट किया है this year UGC NET examination of June 2024, जो ये री एग्जामिनेशन था ऑनलाइन वाला, और इसमें मैम 29 अगस्त को इनका एग्जामिनेशन था फर्स्ट शिफ्ट में, और यस्टरडे उनको एक आंसर की मिली और मोर देन 50 क्वेश्चंस जो हैं वो प्रोवाइडेड रॉन्ग आंसर की। सोच रहे हो आप, 100 क्वेश्चंस में से मोर देन 50% आपके गलत हो रहे हैं, मतलब आंसर की की वजह से जो NTA ने दी है। मतलब इतना बड़ा ब्लेंडर तो सहन कर ही नहीं सकते ऑब्वियसली, है ना। इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है और वो एक एग्जामिनेशन ढंग से कंडक्ट नहीं करा पा रही और उसके बाद आंसर की सही से अपलोड नहीं हो पा रही, है ना। तो ये किसकी जिम्मेदारी है, इसका NTA को जवाब देना पड़ेगा और उसकी जिम्मेदारी उन्हीं की है और उनको माफ़ी भी मांगनी पड़ेगी बच्चों से, क्योंकि बच्चों का जीवन से खिलवाड़ करना ये कहीं से कहीं तक भी मैं तो सहन नहीं कर सकता ऑब्वियसली एज ए टीचर होने के बावजूद। तो सोच सकते हो आप 50 से ज़्यादा क्वेश्चन, 50 प्लस क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं हिस्ट्री के पेपर में, और ये सिर्फ हिस्ट्री का नहीं है, पॉलिटिकल साइंस हो गया, इंग्लिश के पेपर हो गए, ज्योग्राफी मैम पढ़ाती है उनके पेपर में, तो हर एक पेपर में कुछ ना कुछ गलती आ रही है आंसर की की वजह से, जिससे कि बच्चे मैम स्ट्रेसफुल हो रहे हैं, उनको लग रहा है कि हाँ हमारा गलत हो गया पेपर, ये हो गया वो हो गया। अब वो क्या दो सौ रुपये हर क्वेश्चन के लिए पे करेंगे NTA को? ये कहीं से कहीं तक मैं मान नहीं सकता कि ये कुछ मतलब ये कैसे सही करोगे आप इसको, है ना। आप क्या बोलना चाहते हो मैम?
मैं तो सर NTA से ही बोलना चाहूँगी कि उनको इस पे आगे आना चाहिए एंड उनको अपॉलोजी करनी चाहिए, बिकॉज इट्स अबाउट कुछ 9 लाख या 11 लाख जितने भी स्टूडेंट्स ने दिया उनके फ्यूचर के बारे में, और आगे आने वाले बच्चे तो वो क्या ही सोचेंगे कि हमें इस प्रोफेशन में घुसना है। तो NTA को आगे आकर ये सारी जो गलतियाँ उन्होंने की है उसको ठीक करना चाहिए ताकि बच्चों का जो विश्वास है वो बना रहे एंड बीइंग अ टीचर कि हमारे बच्चों के साथ में जो गलत हो रहा है वो ना हो। तो NTA को इसमें जवाबदारी लेकर वो अकाउंटेबल है, वो रिस्पॉन्सिबल है। तो जितने भी सब्जेक्ट्स में गलतियां आई हैं उनको सुधारा जाए और एक भी बच्चे का पैसा बर्बाद ना हो, ना पैसा ना फ्यूचर कुछ भी बर्बाद ना हो। तो NTA को ही इसमें आगे आकर अपने लिए बोलना चाहिए।
बिल्कुल मैम, और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये भी है दो सौ रुपये वाली, है ना। ऑब्वियसली आपको पता है स्टूडेंट्स के पास पैसे नहीं होते, आप उनसे पर क्वेश्चन के लिए दो सौ रुपये मांग रहे हो, ये ये तो क्या क्या बोल रहे हो आप इस बात को, है ना। ऑब्वियसली इस चीज़ को निरस्त किया जाए और जो भी आंसर की गलत अपलोड हुई है वो आपका ब्लंडर है, आपको ही ठीक करना है, आगे आके फॉरवर्ड होकर NTA को जवाब देना है, इसको जल्दी से जल्दी जवाब दे, यही हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं NTA से, है ना। और बच्चों के फेवर में आंसर की आए, मतलब जो आंसर सही है उनको वो अपलोड किया जाए, है ना। इससे स्ट्रेसफुल सिचुएशन भी क्रिएट हो रही है, बच्चों का मन ही नहीं करेगा ugc net एग्जामिनेशन देने का। यूजीसी छोड़ो कि NTA जो जो कंडक्ट कर रहा है, सीएसआईआर कंडक्ट कर रहा है, बाकी एग्जामिनेशन कंडक्ट करता है NTA, तो उससे मन हट जाएगा लोगों का, वो आ ही नहीं पाएंगे क्योंकि इस प्रोफेशन में आगे बढ़े। तो यही हम दोनों को एक साथ आपको कहना था और आई होप NTA जल्दी से सुन लेगा, हमारी वीडियो पहुंच जाएगी आप तक और इस चीज़ को जल्दी से क्लियरिफाई करके और ठीक कर दिया जाए। Thank you so much, bye bye, take care.